नोकिया ने फाइनली MWC28 में 5 डिवाइस लॉंच कर दिये हैं आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं नोकिया 8810 रिलोडेट के बारे में जो कि एक काफी पुराना डिवाइस था उसे रिमेजन करके रिलोडेट करके नया डिवाइस लॉंच किया गया है काफी अच्छी बात है कि नोकिया हमारी पुरानी यादे ताजा कर रहा है आज हम इस वीडियो में नोकिया 8810 के बारे में बात करने वाले हैं आपको बताएं कि फोन कब तक लोंच होगा किस प्राइज हो म अब्सक्राइब पुरानी यादा ताजे करा रहा है कि स्मार्ट फोन के जमाने में इस स्लाइडर फोन क्यों लौंच किया नोकिया इसली लूंच कर एक जो फोन जो लोग एक की पर फॉन यूज कर रहे हैं वो की पेंड़ इस आनंद ले सकते हैं तो यह पॉन फोरजी के सा आपको देखने हम देखने हो मिलेगी साथ हिए इसमें अप्स है शुट्वीयर वैण वर्जिन रहेगा वह का रहेगा है कि अभलेट में पहल नापना इंटरेट प्लेट कर सकते हो वो में आपको ब्लुटूथ का सपोर्ट मिले तो बात की जाते हैं आ पेग श्टिकर दिया वाइ जो की काफी अच्छा है फोन को जिससे आप स्लाइड ली डाउन करतों कवर कोलते हो तो फोन की लाइट अटिकली जाएगी पुराने वाले नांके कि आपको याद दिलाएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको इसमें दी जाएगी जो कि एक रेविलिशन यहां पे जो फीचर फोनी यूज करते हैं उनके लिए यह रेविलिशन दिया गया है देखते हैं इसके प्राइज कहां तक लॉंच करता है प्राइज की बात किया है तो यहां पर 79 यूरो मतलब नोकिया ने करीबन 6,000 रुपे इंडियन प्राइज में नोकिया ने करीबन 3-3,500 रुपे अगर यह फोन 6,000 रुपे में किमत में लोंच होता है तो जो यह तल के या करबन की स्माटफोन आते हैं जी यह का फोन आता है उनको ठकड़ दने में काफी अच्छा रहे है क्योंक इसपोर्ट का सपोर्ट भी दिया गया है तो फोन के वाल सिंगल सिम को सपोर्ट करेगा है जो कि आप माइक्रो एज माइक्रो सिम कार्ड इसमें यूज कर सकते हो और साथ में मेरी कार्ड भी यूज मेले सकते हो फोन माइक्रो यूजब चार्ड़ के साथ में आएगा हाँ तो मिलेगा वोग डिजाइन काफी अच्छी डिजाइन घथी अगर अभी नो के दिवान है तो आपके दिल में पुर अँबन के फोन करे सकते करीप में मैं मैं में चंप ग गलोबल एक्ता है कि इंडिया काफी noting निया कॉपलेट आये松 hex अब टरान को खरीदूगा और नोक्या का फैन हूं और लाइक खिर इस वीडियो को सेर के लिजिए साथ में गंडिटा दी रहा उसको दोवाई एसी लेटीस्ट अब्डेट पारें